असलाम अलेकुम बेक टो माई चैनल दिसमी फाइकासन कैसे हैं आप सब लोग आज मैं आप लोग के लिए कर आई हूँ एक मैकप टुटोरियल लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट यह भी जो आप मेरा मैकप लुक देख रहेंगे मैं इस वीडियो में ही फिल्म किया जो आप आग पर जरूर लगाया करें इसपेशली अगर वर्किंग वोमेन हैं स्टुडेंट हैं बाहर जाती हैं तो सब्सक्रीन जरूरी है लेकिन सवाल यह पैदा होता है कि काफी लड़किया मुसे पूछ रहे हैं कि हम सब्सक्रीन लगाते हैं तो हमारा मुझ सफैद हो जाता है हम उस स्क्रीन में और फिजिकल सन स्क्रीन में क्या डिफरेंस है पाकिस्तान में स्क्रीन कहां पे और कॉन सी हम चाओं से पाकिसा मिली है heaven विडियो वेडियो विय्क है अब जरूर देखीगा मैं वीडियो के लास्ट मिलीक देध Seeing तो वो सब कुछ मैं भी नहीं बताऊंगी, वरना वीडियो लंबी हो जाएगा, आप वो वीडियो ज़रूर में ही चेक कर लिएगा, आज मैं आपके साथ कुछ अपनी current sun screen जो मैं यूज कर रही हूँ, वो शेयर करूँगी, और मैं कैसे make-up करती हूँ, without foundation sun screen के साथ, तो वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी, किस तरह से आप कर सकते हैं, और दूसरी बात ये, कि आप अगर daily basis पे कोई भी बीबी क्रीम, CC क्रीम या foundation लगाती भी हैं, तो आप उसके उपर भी इस तरह से sun screen लगा सकती हैं, जैसे कि मैं आज आपको बताऊ कुछ current favorite sun screen है, सारी तीन ये बायोडर्म की हैं, जो यहां पर easily मिल जाती है, वो ही मैं बाय करती हूँ, मेरे पास न्यूट्रिजिनर की भी थी वो खतम हो गई है, ये मेरे पास कुछ बायोडर्म की हैं, लारोश पुजे की हैं, इन में से कुछ physical हैं, कुछ chemical हैं, और इन में और आपकी oily skin, acne prone है, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं, ये chemical sun skin है, और इससे मुझे कोई दाना, pimple, कुछ भी नहीं हुआ, ब्रेक आउट नहीं हुए, और दूसरी बात, ये आज जो मैं इस वीडियो में sun skin यूज़ करूँगी, ये बायोडर्म की है, इसमें थोड़ी सी white cast तो मैं आपको बताऊंगी कि ये आप किस तरह से यूज़ कर सकते हैं, अगर आप यह मढगासकर में तो ये इसली फार्मसी से मिल जाती है, आप इसको ले सकते हैं, तो चलते ही टुटोरियल स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताती हूँ किस तरह से आप sun skin के साथ daily basis पे मैक एकनी प्राउन है, मुझे ये मौस्टराइजर सूट करता है, पहले मैं अपनी skin पे चासे मौस्टराइजर लगाऊंगी, और मैं ये सर्जिस्ट करती हूँ कि मैकप से 10-15 मिनट पहले आप अपनी skin को मौस्टराइज कर लें, इसकिन पर मैं प्राइमर अप्लाई नहीं करी कोशिश करें अगर आप अपनी चिक्स के ऊपर थोड़ा सा टिंट, यहां पर मैं यूज करें हूँ बेनिफिट का तिंट, आप गहर का बना हूँ तिंट यहां पर मैं यूज करती हूँ और मैं उसकी वीडियो पे आप लोग सा शुए कि यह तो आप लाग लास्टिंग र लगा लें लिक्विट के ऊपर लिक्विट लगाते हैं तो इसलिए मैंने अभी तक कोई पाउडर चीज नहीं लगाई पहले मैं ने टिंट अपलाई कर दिया जुए जो ब्रश के उपर लगा हुआ था थो यूज की ऊपर नोस की उपर अप्लाई कर दिया लास्टिस्टे बहुत से लड़किया कॉमेंट करके पुछती हैं कि हमारा कलर डल हो गया है रिंकल्स हो रहे हैं एक्नी मार्क्स हैं तो इसका रीजन यह है कि आप सने स्किन नहीं लगाती है प्लीज लगाएं और अपने हर एरिया को इसको कवर करें जो भी आपका एरिया एक्सपोज होता है जो आप पहले मेक्अप से सननसकिन लगा लेते हैं फूटेशन से पहले तो उसका असर है वो कम हो जाते हैं तो बहुत है कि सप्रे वाला सनसकिन है या इस तरह से है जो जिस तरह से करती हूँ मैं आपके साथ अपनी टेक्निक्स शेयर करिए और पिर मैंने ब्लेंडर के सार इसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया ताकि अगर कहीं पे भी थोड़ा सा लगा हुआ है या वाइटनेस नजर आ रही है तो वह भी अच्छे से में ब्लेंड हो जाए थोड़ा सा ये मैकप गलोई भी लगता है और साथ ही में अच्छा सा आपको UV और UV रेजिस से यहाँ पर आईब्रो बनाना चाहिए पैंसल के साथ आपकर सकते हैं यहाँ नगा अपनी च्वाई से मैं अप्लाए कर रही हूं मस्कारा और आप चाहिए तो यहाँ पर लाइनर अप्लाए कर लिया अगर डेजिन लगाणा पसंद करती है घर के बना हुआ में भी यूश कर बहुत अच्छा है बिल्कुल सेफ है मैं इसको थोड़ा सा डार्क करने के लिए यहां पे लिप्स्टिक यूज कर रही हूं और यह हर किसी के अपनी परसनल चाहिस होती है आपको डार्क लिप्स्टिक पसंद है तो डार्क लगा लें लाइनर पसंद है जो भी पसंद है यहा गया मेरा नेश्रल डेली मेकप जो कि बेस्ट है समर्स के लिए विंटर्स के लिए आपकी स्किन प्रोटेक्ट भी रहेगी ग्लोई भी लगेगी और साती में उस पे जो प्रोड़क्ट्स है वो भी बहुत कम लगे हूए तो आई होप आपको यह अच्छा लगा होगा और आप यह लुक अच्छीव करें तो मेरे साथ जरूर शेय करिए अपने एक्स्पिरियंस फॉलो कर लें मुझे इंस्टेग्राम पर एंडू लेट मिनो क्या आपको यह मैकप लुक कैसा लगा सो यह तो आई होप आई आपको वीडियो अच्छे लगे होगे मैने डिटेल में आपको सब कुछ बताया है उसी के साथ एक और चीज़ यह मेरे पास है इट कॉस्मेटिक्स की सी सी क्रीम इसमें SPF 40 है मतलब इसके साथ आपको सन स्क्रीन यूज़ करने के जरूवत नहीं है लेकिन मसला यह कि एक तो महेंगी है और फुल कवरेज है आप इसको डेली बेसे पर यूज़ नहीं कर सकते है आप अगर डेली बेसे पर यूज़ करना भी चाहें तो एक डॉप करेंगे जो के इनफ नहीं है सन प्रोटेक्शन के लिए तो यह मैंने बाई की थी और मैंने शाहिए जिस्ट एक से दो बार इसको यूज़ किया क्योंकि मेरा बाहर जाना इत की उपर अगर बहुत अच्छी है ओए जिस्ट एक लिए बैस्ट है तो आप यह बी ले सकते हैं मैंने आपके साथ शेयर करती क्योंकि मेरे पास थी मैं आज कर यूज़ यूज़ बी कर लेती हूं अगर में कहीं बहार जाती हूं तो तो आप गास गई भी भी आपका कुस् झाल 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 झाल